असलाम अलेकुम प्यारे बच्चों आज हम आप लोगों को क्लास वन मैद की किताब नवीन सरगणित का पेज नंबर नो अवतस पढ़ाएंगे तो सभी बच्चे अपनी किताब का पेज नंबर नो खोलें प्यारे बच्चों देखिए पेज नंबर नो पर सबसे उपर है हेडिंग एक की पहचान इसका मतलब कि एक किसको कहा जाता है उसकी पहचान हमको यहां बताया गया तो देखिए नीचे कुछ तस्वीर दिया गया है जैसे कप, चमच, केतली, गिलास तो बच्चों यहां कितने कप है एक कप है, चमच कितने है एक चमच है, केतली केतनी है, एक केतली है, गिलास कितने है, एक गिलास है तो बच्चों यहां जितने भी चित्र दिये गए हैं, सब की संख्या एक है, कितनी है एक, एक किसको कहा जाता है, देखिए अंगुली के इसारे से एक अंगुली, एक अंगुली के इसारे से बताया गया है, यही एक है, इस अंगुली को आप लोग देखिए, एक बताया गया यह है और एक इलास है नीचे देखिए हाँ के तरी की संख्या कितनी है एक है तो एक किस तरह से लिखेंगे एक इस तरह से लिखेंगे बच्चों देखिए एक को लिखने का तरीका यह है एक इस तरह से लिखेंगे एक आगे गिलास की संख्या कितनी है एक एक गिलास है तो हम हम एक गिलास को एक कैसे लिखेंगे हमकों में देखिए एक इस तरह से लिखा गया है लिख करके पाया गया है यही एक है लिखने के लिए एक हम इस तरह से पर्योग करेंगे यहां देखिए कप कितने कप है एक कप यह को हम पैसे लिखेंगे इस तरह से लिखेंगे अगला है चम्मच हम कहेंगे कि यहां चम्मच की संख्या कितनी है तो बच्चों देखे एक लिखने के लिए इस तरह से एक लिखा जाएगा तो बच्चों अब आप अपनी किताब का पेज नमबर 10 खोलें तो बच्चों देखिए पेज नमबर 10 पर है दो की पहचान यानि दो कितने कितने को कहा जाता है उसकी पहचान उनको यहां बताएगी है देखिए जैसे पहले दिया गया है पहली तस्वीर में बल्ला कितना बल्ला है? एक दो दो बल्ला दिया गया है अगला है फुटबॉल तो यहां पर तस्वीर में जो दिया गया है सब दो दो है तो दो कितनी कैसे हम उसको कहेंगे कि कितना है देखिए अंगुली के इसारे से एक अंगुली दो अंगुली दो अंगुली इसारे से बताया गया है कि यही दो है बच्चों हम दुरू बताने के लिए अपनी दो अंगली का इस्तेमाल करेंगे अब देखिए नीचे तस्वीर में बल्ला बच्चों कितने बल्ला है एक, दो यहाँ पर दो बल्ले है अब दो को हम लिखेंगे कैसे तो बच्चों दो लिखने के लिए देखे यहाँ दो लिख करके दिखाया गया, ऐसे, दो, ऐसे लिखेंगे, ऐसे, ये दो है, लिखा है, दो, लिखने की पहचान दो की दिखे यही है, अगला है, फुटबाल, कितने फुटबाल है, एक, दो, तो यहाँ पर देखे, दो फुटबाल है, अब दो हम कैसे लिखें तो देखें यहां दो लिख करके बता गया है दो इस तरह से लिखेंगे अगला है टोपी एक दो दो टोपियां तो बच्चों दो टोपियों को हम दो कैसे लिखेंगे देखें यहां लिख करके दो बता गया है दो तो बच्चों इसी तरह से आप लोग कुछ वस्तुन को ले करके उसकी संख्या किनिये जदि कोई वस्तु एक है उसकी संख्या एक है तो एक किस तरह से लिखेंगे एक लिखने का भ्यास अपनी काफी में करें और कुछ वस्तुने दो दो वस्तुन को ले करके आप उसको गिन करके दो किस तरह से लिखेंगे दो को अपनी काफी में लिख करके भरें तो प्यारे बच्चों आज के लिए हम आपको इतना ही पढ़ाएंगे एक और दो की पहचान तो एक और दो की पहचान मैं समझता हूँ आप लोग समझ गए होंगे एक और दो इसको दो और एक को कैसे लिखेंगे और कैसे हम उसको अंगली के इसारे से बताएंगे तो प्यारे बच्चों आज के लिए बस इतना ही हम अगले वीडियो में आप लोगों को फिर आगे तीन, चार, पांच की पहचान कराएंगे और बताएंगे कि तीन, चार, पांच की संख्या को हम कैसे इसारे से बताएंगे और तीन, चार, पांच को हम कैसे अपनी कापी में ब्याखने ज़रा लिखेंगे संख्या में लिखने के लिए तो ब्यारे बच्चों आज के लिए बस इतना ही सलाम वालेकूं